बच्पन में हम सबने हाजमुला तो खाई है। हाजमुला का चटपटा फ्लेवर सबको बहुत पसंद आता है। साथ ही हाजमुला डाइटिशन के लिए भी बहुत हेलफुल होता है। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि ये हाजमुला के गोलिया असल में बनाई कैसी जाती है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि हाजमुला फैक्टरिज में बनाई कैसी जाती है। तो तयार हो जाओ, ये है पैक स्टार, जहां आपको मिलेंगे मज़दान फैंट्स लगातार हाजमुला बनाने का में इंग्रिडियन्ट होता है जीरा, यानि क्यूमिन सीर्स जीरा को बहुत बड़ी मातरा में कलेक्ट करके फैक्टरी में लाया जाता है उसके बाद इस जीरा को एक बहुत बड़े मशीन में डाल कर उसे अच्छे तरह से रोस्ट यानि बूना जाता है अब बात करेंगे हाजमुला के खटे मीटे फ्लेवर्स की हाजमुला के फ्लेवर्स एड़ करने के लिए बहुत सारे मसालेस एड़ किये जाते हैं फिर उसका बहुत ही finely grinded mixture बनाया जाता है और साथ ही इस mixture में कुछ secret spices भी मौझूद होते हैं जो की हाजमुला को एक बहुत ही अलग टेस्ट देते हैं उसके बाद में roasted जीरा, सारे मसाले और secret spices को एक मशीन में डाला जाता है जहां उन्हें grind किया जाता है ताकि सारे ingredients एक दूसरे के साथ अच्छी तरह mix होकर बहुती fine powder बन जाए अब हमारा finer mixture तयार हो चुका है अब इस powder को दूसरे मशीन में डाल कर उसकी छोटी छोटी गोलिया बनाई जाती है अब हमारी हाजमुला की गोलिया तयार हो चुकी है उसके बाद में इन छोटी छोटी गोलियों की package ही होती है जहां उन्हें bottles और packets में भरा जाता है और उसके बाद ही stores में बेचने के लिए भेजा जाता है दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हाजमुला का production कब और कैसे start हुआ था हाजमुला को पहले digestive KV tablets के नाम से जाना जाता था डाबर जो की one of the best Ayurvedic companies में आती है उन्होंने ये tablets produce की थी डाबर 1978 से पहले locally सिर्फ traditional Indian medicinal products बेचा करती थी लेकिन 1978 में डाबर जब बड़ी FMCG company में convert हो रही थी तब उन्होंने इन गोलियों का नाम change करके हाजमुला रग दिया साथ ही इसकी marketing भी ऐसी की जिसमें उन्होंने हाजमुला के चटपटे स्वात के साथ साथ digestion के benefits भी बता दिये हाजमुला का tagline भी बहुत सालों से यही था चटपटा स्वात चटपटारा जिसके बाद बच्चों से लेकर बड़ों तक हाजमुला बहुत फेमस हो गया तो ये सब कुछ था आपकी पसंदिदा हाजमुला के बारे में आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स में जरूर बताना साथ ही आप अगला वीडियो कौन से टॉपिक पर देखना चाहते हो वो भी मेंचन कर देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन बाबाई